आज हम एक ऐसी मिठाई बनाएंगे जिसको बनाने के लिए ना ही चाशनी की ज़रूरत है, ना ही इसमें हम एक बूंद भी घी डालेंगे। इसको बनाना बहुत आसान है, सिर्फ पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाती है। गैस भी जलाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और उसमें डालेंगे एक कप डेसिकेटेड कोकोनट या फिर नारियल का बुरादा। इसमें हम डालेंगे आधा कप मिल्क पाउडर, एक पिंच इलायची पाउडर और चार बड़े चम्मच पाउडर शुगर। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। आप इसकी जगह कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या फिर इसको स्किप कर सकते हैं। इन सबको हम एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। तो नारियल और मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें बहुत थोड़ा-थोड़ा दूध डालेंगे। इसके लिए हमें बिल्कुल चिल्ड ठंडा दूध यूज़ करना है, दूध बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। तो बहुत थोड़ा-थोड़ा सा दूध डालते हुए हम इसको बिल्कुल डो की तरह प्रिपेयर कर लेंगे। आपको इसको बहुत ज़्यादा मसलना नहीं है, बहुत हल्के हल्के हाथ से इसको इकट्ठे करते जाना है। ये थोड़ी देर में बिल्कुल एक डो की तरह बन के तैयार हो जाएगा। इसका टेस्ट बिल्कुल पेड़े जैसा आएगा। अगर आपको लगे कि आपने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा दूध ऐड कर दिया है तो आप इसमें थोड़ा सा नारियल का बुरादा और मिल्क पाउडर और ऐड कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल अब डो जैसा बन के तैयार हो गया है। इसमें आपको चीनी तीन से चार चम्मच से बिल्कुल ज़्यादा नहीं डालनी, क्योंकि मिल्क पाउडर भी बहुत अच्छा मीठा होता है, इसलिए हम इसमें बहुत कम चीनी का यूज़ करेंगे। तो हमारे मिठाई का जो डो है वो बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको सेट करेंगे। तो उसके लिए हम एक एल्यूमिनियम कॉयल लेंगे। आप इसकी जगह कोई भी पन्नी या पॉलीथीन यूज़ कर सकते हैं। इस पर हम हमारा सारा डो डाल देंगे और इसको हाथ से एक शेप देंगे। आप इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, इसके पेड़े बना सकते हैं, इसके लड्डू बना सकते हैं, या मैं जैसे बना रहा हूँ इसकी बर्फ़ी ऐसे बना के कट कर सकते हैं। तो हम इसको बिल्कुल गोल गोल करके ऐसे चौकोर लॉक का शेप देंगे और अब इसको एल्यूमिनियम कॉयल से अच्छे से फोल्ड कर देंगे ताकि इसका जो शेप है वो सेट हो जाए। इसको हमें बिल्कुल टाइट टाइट रोल करना है ताकि इसका जो शेप है वो बिल्कुल अच्छा आए। एकदम टाइटली हम इसको गोल गोल करके एल्यूमिनियम फॉइल से रैप कर देंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए हम फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो 10 मिनट बाद ये हल्का सा ठंडा होने के बाद सेट हो गया है। इसको एल्यूमिनियम कॉयल से हम ध्यान से निकाल लेंगे। तो हमारी मिठाई है जो अच्छे से सेट हो गई है। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, मुंह में जाते ही घुल जाएगी। तो हम इसका सारा एल्यूमिनियम कॉयल हटा देंगे। इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को स्प्रिंकल करेंगे और एक शार्प नाइफ से इसको पतले पतले पीसेस में कट कर लेंगे।
तो हमारी मिठाई बिल्कुल तैयार है। इसको बनाने में पाँच मिनट भी मुश्किल से लगे होंगे। ये दुनिया की सबसे सिंपल और इजी मिठाई है, जिसको बनाने के लिए ना ही घी चाहिए, ना ही चाशनी और गैस ऑन करने की भी ज़रूरत नहीं है। एक बार आपकी मिठाई ज़रूर ट्राई करें। मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ, ये बिल्कुल सॉफ्ट है, बन के तैयार हुई है, बिल्कुल पेड़े जैसे इसका टेस्ट आता है। अगर आपको एक क्विक एंड सिंपल रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इस सिंपल और इजी सी मिठाई को ज़रूर बना के ट्राई करें। सिर्फ पाँच मिनट में तैयार हो जाएगी और इसको बनाने के लिए ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स से हम मिठाई तैयार हो जाती है।